हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल BIOCHEM EXPERT में। आज हम द यूनिट ऑफ लाइफ यानी Cell लेके आए हैं, Cell चैप्टर पढ़ेंगे। जैसे आपने देखा है कि नाइन्थ टेंथ में और सारी क्लासों में बेसिक ये चैप्टर होता ही होता है। और इस चैप-, इस चैप्टर की इम्पोर्टेंस ऐ-, ऐसी है कि मतलब चाहे ह्यूमन फिजियोलॉजी हो, प्लांट फिजियोलॉजी हो, प्लांट किंगडम हो, एनिमल किंगडम हो, cell division हो, या <laughs> जो है क्या नाम है रिप्रोडक्शन हो, कोई भी चैप्टर हो, Cell की बहुत बड़ी भूमिका है। हर एक चैप्टर में बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस है Cell की, तो इसलिए Cell को पहले पढ़ना जरूरी होता है। ओके, सबसे यहाँ पे Cell और Cell के बारे में, Cell के ऑर्गेनेल्स, सारी चीजें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ओके, चलो लेट्स डिस्कस। वाह, ये हमारी टीम ने बहुत प्यारा सा व्यू निकाला, बहुत अच्छा लग, लग रहा है ये। जैसे कि हाँ, ये हमारी अर्थ है और अर्थ में देख रहे हैं ना, बहुत स-, चाहे लिविंग मै-, अ, लिविंग मटेरियल हो या नॉन लिविंग मटेरियल, कितने सिस्टमैटिक ढंग से व्यवस्थित है और बहुत, अ, देखने में भी अच्छा लग रहा है। तो ऐसा ही कुछ व्यू हमें Cell में देखने को मिलेगा। सिमिलरली, अ, हमें देखने को मिलेगा व्यू Cell में। Cell में भी देखेंगे कि, अ, Cell ऑर्गेनेल्स या Cell में और जो चीजें हैं प्रेजेंट हैं, वो कुछ ऐसी इसी तरीके से सिस्टमैटिक ढंग से व्यवस्थित मिलेंगी आपको। Okay, let's discuss. Achieve your go-, achieve your goals in silence. ये बहुत अच्छी चीज है कि हमें अपने कैरियर या जैसे हमें अपने कैरियर को या अपनी मंजिल को बहुत ही साइलेंस तरीके से चुननी है और बहुत साइलेंस तरीके से जानना है। ज्यादा ढिंढोरा नहीं हमें पू-, पीटना कि नहीं हम तो तैयारी कर रहे हैं, हम NEET की तैयारी कर रहे हैं, हम इसकी तैयारी कर रहे हैं और ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। हमें ढिंढोरा नहीं पीटना, हमें अपने गोल पे फोकस करना है। और जैसे ये सूर्य निकलता है ना डेली, वैसे हमें भी डेली इसी तरीके से नई एनर्जी के साथ निकलना है और हमें डेली एक शेड्यूल बनाना है कि आज, आज हम शाम तक सारी चीजें, अ, जो भी हम शेड्यूल में लिखेंगे कि ये टॉपिक हमें खत्म करना शाम तक, तो डेली के डेली एक शेड्यूल बनाइए और डेली एक टारगेट रखिए कि हमें इतने चैप्टर और इतने क्वेश्चन, ये सभी चीजें हमें एक दिन में खत्म करना। फिर जब, अ, नेक्स्ट डे आप उठो, फिर जो है नई एनर्जी के साथ, साथ उठो, फिर एक नया जो है, अ, रोस्टर बनाओ, एक नया शेड्यूल बनाओ कि हमें आज ये ये चैप्टर डिस्कस करने हैं, ये ये क्वेश्चन करने हैं। तो ऐसे जो है डेली आप जब करोगे ना तो वो आपको बहुत ऊपर ले जाएगी, बहुत जो है आपके गोल्स के करीब ले जाएगी। ओके, ये देखो प्यारा सा व्यू है, जैसे अभी हमने देखा वै-, वैसा ही कुछ सिमिलर व्यू है। और ये हमारा Cell है, cell the unit of life. जैसे कि हमने देखा कि हमारा घर, अ, एक छोटी-छोटी ईंटों से मिलके बना होता है, अ, छोटी-छोटी ईंटों से मिलके बना होता है, वैसा ही कुछ हमारा, अ, जो है बॉडी या लिविंग ऑर्गेनिज्म जितने भी हैं वो एक छोटी-छोटी सेल्स से मिलके बने होते हैं। अ, उसी को हम बोलते हैं द यूनिट ऑफ लाइफ, मतलब सबसे छोटी इकाई, अ, सबसे छोटी इकाई ऑफ लाइफ, मतलब लाइफ की सबसे छोटी इकाई को हम क्या बोलते हैं? Cell. Okay, all organisms are composed of cell. सभी ऑर्गेनिजम्स किससे बने हैं? सभी ऑर्गेनिजम्स किससे बने हैं? सेल्स से। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म मिलेंगे सभी किससे बने हैं? Cell से। जैसा कि आपने देखा है कि हमारी <coughs> यूनिवर्स में दो टाइप के चीजें मिलेंगी, एक तो नॉन लिविंग, एक लिविंग थिंग्स। जो नॉन लिविंग है, जैसे ये हमारी पेन है, हमारा फोन है, हमारा लैपटॉप है, हमारा चार्जर है, हमारे बैग है, हमारे स्टूल, टेबल, जो स्टडी टेबल है, ये सभी चीजें क्या है? Non living. Non living things किससे मिलके बने हैं? मैटर से। और जो लिविंग थिंग्स जितनी भी चीजें हैं, चाहे प्लांट्स हो, चाहे एनि-, एनिमल हो, चाहे बैक्टीरिया सेल्स हो, सभी किससे मिलके बने हैं? एनिमल सेल्स। वो स-, सभी किससे मिलके बने हैं? Cell से। Uh, we are made up of cells, यानी हम सभी लोग किससे मिलके बने हैं? Cell से। तो all organ-, uh, all living organisms are composed of cell. Okay, अच्छा, कुछ जो है, कुछ ऑर्गेनिजम्स आपको सिंगल Cell के मिलेंगे, कुछ ऑर्गेनिजम्स आपको सिंगल Cell के मिलेंगे, उनको हम क्या बोलेंगे? Unicellular organisms. Some are composed, some are composed are called, uh, unicellular, मतलब जो सिंगल Cell के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जो सिंगल Cell के बने होते हैं, हम उनको क्या बोलते हैं? यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। जो सिंगल Cell के ऑर्गेनिजम्स बने हैं उनको हम क्या, वो सिर्फ एक ही Cell में अपनी पूरी लाइफ साइकिल को, अ, मतलब जी लेते हैं। ओके, और, अ, नेक्स्ट है, जैसे कुछ ऑर्गेनिजम्स है, अ, या Cell से बने हैं या ग्रुप ऑफ Cell से बने हैं, मेनी ऑफ Cell से, दो या दो से अधिक Cell से जो ऑर्गेनिजम्स बने होते हैं उनको हम मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स बोलते हैं। जैसे, अ, <coughs> organisms, organisms while other like us composed of many are cell called multicellular organisms. Multicellular organisms उनको बोलते हैं जो बहुत सारी Cell से मिलके बने हैं, जैसे कि हम हैं, डॉग है, क्या नाम है, कैट है, बफेलो है, काउ है, प्लांट्स है, बड़े प्लांट्स है, वो सभी किससे बने हैं? बहुत Cell से और बहुत सारी सेल्स। जैसे हमारी बॉडी में आप, आपको अराउंड 200 टाइप्स की Cell देखने को मिलेंगी और something billions of trillion cell, cell की कोई काउंटिंग ही नहीं जि-, जितनी हमारी बॉडी में जो मिलेंगी आपको Cell. अच्छा, Cell are the, uh, जो है unicellular organisms, unicellular organisms are capable independent existence of perform of essential life. यानी, अ, जो है जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो एक ही Cell में अपनी पूरी लाइफ की जो है, अ, जो लाइफ साइकिल है पूरी एक ही Cell में सारा जो है जी लेते हैं, एक ही Cell में वो कैपेबल होते हैं, अ, पूरी लाइफ जीने के लिए। Okay, unicellular are organisms are capable, uni, uh, unicellular organisms are, uh, essential functions, मतलब जितनी भी जरूरतें होती हैं वो एक ही Cell में सारी पूरी हो जाती हैं। Okay, cell is the fundamental structural and functional unit of living organisms. Cell क्या है? फंडामेंटल, स्ट्रक्चरल और, अ, जो है इसेंशियल ऑर्गेनिजम्स, मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उसकी fundamental, structural and functional unit है। ओके, नेक्स्ट, चलो अब इसकी थोड़ी सी हिस्टोरी देखते हैं कि हिस्टोरी क्या है Cell की। थोड़े से फ्लैशबैक में जाते हैं कि हिस्टोरी की डिस्कवरी किसने करी है। तो हिस्टो, आ, Cell की डिस्कवरी सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने करा है। आ, किसने? रॉबर्ट हुक ने सन 1665 में करा है और उन्होंने डेड Cell की डिस्कवरी करी है। किसके? डेड Cell की। इन्हो-, इन्होंने जो है एक कॉर्क लकड़ी होती है, आपने कभी बॉटल वगैरह में देखा हो कि लकड़ी के ढक्कन, ढक्कन लगे होते हैं ना, उन्हीं को हम कॉर्क बोलते हैं। ओके, तो उन, उन्होंने जब कॉर्क में देखा तो उन्हें हेक्सागोनल कुछ स्ट्रक्चर नजर आए, कुछ हेक्सागोनल, कुछ जो है हेक्सागोनल ऐसे जो है स्ट्रक्चर देखने को मिले। तो उन्होंने देखा कि अच्छा ये तो Cell है, ये तो Cell है, क्यूब लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिला। और उन्होंने देखा कि अच्छा ये तो, आ, मतलब हनी, हनी कॉम लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, जैसे मधुमक्खी का छत्ता होता है ना, वैसा कुछ स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर देखने को मिला। पर इन्होंने डेड Cell की खोज करी थी और डेड Cell में सिर्फ Cell वॉल प्रेजेंट होता, बाकी अंदर का जो मटेरियल होता, साइटोप्लाज्म है, Cell मेम्ब्रेन है, वो सभी डेड हो जाता है। तो इन्होंने सिर्फ जो है Cell वॉल देखने को मिला, आ, इन, इनको सिर्फ Cell वॉल दे, देखने को मिला। तो इन्होंने देखा कि अच्छा इस पे तो छोटे-छोटे रूम्स नजर आ रहे हैं, क्या है? छोटे-छोटे रूम्स। अच्छा Cell वर्ड कहाँ से आया? Cell वर्ड आया है जैसे जहाँ जो जेल होती है ना, उसमें छोटे-छोटे कैदी, अ, मतलब छोटे-छोटे रूम बनाते हैं फॉर कैदी, कैदियों के लिए छोटे-छोटे रूम बनाते हैं कि ये फला कैदी ए Cell में है, फला कैदी बी Cell में है, तो ये कैदी जो है Cell में होते हैं। तो वहीं से जो है, अ, Cell वर्ड लिया गया है। तो उन्होंने देखा कि स्मॉल रूम्स को हम क्या बोलते हैं, Cell वर्ड। तो रॉबर्ट हुक ने जो, अ, डिस्कवरी करी Cell की, वो किसकी करी, डेड Cell की। ओके, नेक्स्ट।
नेक्स्ट हमारे साइंटिस्ट हैं एंटोन वॉन लीवेनहॉक। ये वैसे तो कपड़ा व्यापारी थे, कपड़ा बेचने का काम करते थे। इन्होंने अपना खुद का एक माइक्रोस्कोप बनाया और उस पे देखा इन्होंने, आ, पॉन्ड्स वाटर को, एक पौ-, आ, जो है पॉन्ड वाटर लिया इन्होंने, तालाब का पानी लिया या बारिश का पानी, आ, जो है उन्होंने देखा कि अच्छा इसमें जो है कुछ ऑर्गेनिजम्स, आ, इनको चलते हुए नजर आए, कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे जो है सरवाइव करते हुए नजर आए, ऐसे कर, आ, जो है, अ, ऑर्गेनिजम्स, अ, चलते हुए नजर आए। तो इन्होंने देखा कि अच्छा ये तो कोई जीव है। उन्होंने सु-, अ, माइक्रोस्कोप पे देखा जब, तो इन्होंने देखा कि अच्छा ये तो कोई जीव है, इस पे देखने को मिल रहा जो हमें अपनी आँखों से नहीं देखने को मिलता। भाई नॉर्मल हम अगर पानी में देख रहे हैं तो उसमें देख रहे हैं कि देख पा रहे हैं कि भाई हमें कुछ दिखता नहीं, फ्रेश वाटर दिख रहा, बट जब अगर माइक्रोस्कोप पे देख रहे हैं ना तो उसमें हमें बैक्टीरिया छोटे-छोटे नजर आ रहे हैं। तो फिर जो है इन्होंने बहुत सारी सेल्स की डिस्कवरी करी, आरबीसी की, स्पर्मेटोजोआ की, प्रोटोजोआ की, बैक्टीरिया सेल्स की इन्होंने जो है। अच्छा, कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है NEET में या और कभी कोई भी, अ, जो है एग्जाम है, चाहे MEDICAL एग्जाम हो या कोई भी एग्जाम है, कंपटीशन के एग्जाम है, तो उसमें कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि लिविंग Cell की डिस्कवरी किसने करी। तो लिविंग Cell की डिस्कवरी, अ, एंटोन वॉन लीवेनहॉक ने करी। अगर, अ, Cell की डिस्कवरी है तो Cell की डिस्कवरी रॉबर्ट हुक को जाता है। ओके, उन्होंने डेड Cell की डिस्कवरी की है। अच्छा, नेक्स्ट जो है रॉबर्ट ब्राउन आए नेक्स्ट साइंटिस्ट, उन्होंने Cell को और फोकस किया। उन्होंने जब और Cell को फोकस किया तो जैसे ये हमारी Cell है और Cell के बीच में उन्होंने कुछ स्ट्रक्चर देखा, तो उन्होंने देखा कि अच्छा ये तो न्यूक्लियस है, इसके अंदर एक जेनेटिक मटेरियल है। उन्होंने, अ, अगर क्वेश्चन आता है कि न्यूक्लियस की खोज किसने करी तो रॉबर्ट ब्राउन ने करी। ओके, चलो Cell theory. तो दूसरे साइंटिस्ट आए 1838 में मैथियास सिल्डेन। मैथियास सिल्डेन एक जर्मन बॉटनिस्ट थे। इन्होंने देखा कि इन्होंने एक, जब एग्जामिन किया तो इन्होंने पाया कि जो प्लांट है ना वो काइंड्स ऑफ Cell, मतलब जो Cell के कई प्रकार हैं, कई टाइप्स है, Cell सभी जो है अलग-अलग टाइप्स की हैं और बहुत large number of cell and tissue of cell से मिलके बना है क्या, प्लांट Cell. जो, जो प्लांट्स हैं वो किससे मिलके बने हैं, प्लांट Cell से, different types of plant cell से और टिश्यू से। उन्होंने, अच्छा टिश्यू क्या है, तुमने देखा है कि Cell, बहुत सारे सेल्स मिलके क्या बनाते हैं, टिश्यू, टिश्यू मिला के क्या बनाते हैं, ऑर्गन, ऑर्गन मिला के क्या बनता है, बहुत सारे ऑर्गन मिलके बनते हैं ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं एक बॉडी, चाहे प्लांट की बॉडी हो, चाहे एनिमल्स की बॉडी हो, चाहे ह्यूमंस की बॉडी हो, तो बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम मिलके क्या बनाते हैं, जो है, अ, बॉडी। ओके।
तो इन्होंने मैथियास शिल्डन ने डिस्कवरी करी प्लांट से, क्योंकि ये बॉटनिस्ट थे, जर्मन बॉटनिस्ट थे, तो इन्होंने जाहिर सी बात है कि इन्होंने डिस्कवरी की प्लांट की। इन्होंने प्लांट में देखा कि जो प्लांट्स हैं वो बहुत सारे प्लांट Cell से, different types of plant cell से और जो है टिश्यू से मिलके बने हैं। नेक्स्ट साइंटिस्ट 1839 में इन्हीं के जस्ट वन ईयर आफ्टर जो है एक साइंटिस्ट है थियोडर स्वान, ये ब्रिटिश जूलॉजिस्ट थे। जैसे कि इन्होंने देखा कि भाई ये जूलॉजिस्ट हैं तो इन्होंने एनिमल Cell की खोज करी। किसकी Cell, आ, किसकी Cell में, आ, किसकी Cell डिस्कवर किया इन्होंने? एनिमल Cell की। इन्होंने देखा कि एनिमल Cell है ना जो, वो एक सेल मेम्ब्रेन से डिस, जो है वो है जो Cell, जो Cell है वो एक सेल मेम्ब्रेन से घिरी हुई है। तो इन्होंने डिस्कवरी की किसकी? सेल मेम्ब्रेन की। और फिर इन्होंने डिफरेंस भी क्रिएट करा, इन्होंने डिफरेंस भी क्रिएट करा। इन्होंने ये बोला कि जो प्लांट Cell हैं वो उनमें जो है Cell वॉल देखने को मिलता है, जो प्लांट Cell हैं उनमें Cell वॉल देखने को मिलेगा और जो एनिमल्स हैं उनमें, उनमें सेल मेम्ब्रेन देखने को मिलेगा। अच्छा, इन्होंने एक मतलब यूनिक फीचर बत, बताया कि जैसे ये हमारी एनिमल Cell है, अब एनिमल Cell में सिर्फ सेल मेम्ब्रेन है, बट जो अगर प्लांट Cell है ना तो उसके ऊपर जो है आपको Cell वॉल भी देखने को मिलेगा। क्या Cell वॉल? आप चाहे बैक्टीरिया Cell हो चाहे प्लांट Cell हो, उनमें एक यूनिक फीचर ये है कि उनमें जो है आ, क्या देखने को मिलेगा आपको? Cell wall. ओके, अच्छा, इनका, इन दोनों साइंटिस्ट का ड्रॉबैक भी रहा, इन दोनों साइंटिस्ट का ड्रॉबैक भी रहा जो है इन्होंने देखा कि आ, ये किसकी जो है आ, आ, मतलब खोज नहीं कर पाए, did not explain cells from cells are come from, मतलब Cell आते कहाँ से है, मतलब Cell बने कहाँ से, हाउ सेल्स आर फॉर्म्ड, मतलब ये सेल्स कहाँ से बने। हम इन्होंने डिस्कवर तो कर दिया कि सभी ऑर्गेनिज्म Cell से बने हैं, चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल हो चाहे बैक्टीरिया हो, किससे बने हैं? Cell से। बट ये Cell कहाँ से आए, इन्होंने इसमें इसकी डिस्कवरी में ये फेल रहे, इनका ये ड्रॉबैक रहा। ओके, अच्छा, साथ के साथ आप लोग नोट्स भी बनाते रहो और यहाँ पे सारे कोर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। इससे आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जो भी वीडियो आएंगी आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और अच्छा, ये नोट्स भी हम प्रोवाइड कर देंगे, ये सारी नोट्स हमें आप, आपको टेलीग्राम चैनल में हम प्रोवाइड कर देंगे। BIOCHEM EXPERT है टेलीग्राम चैनल का नाम, आप टेलीग्राम चैनल पे आप डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे हम आपको, और आप जो है डायरेक्ट भी सब सर्च कर सकते हैं BIOCHEM EXPERT, और वहां पे आपको ये नोट्स प्रोवाइड कर देंगे। ओके, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और शेयर भी कर दो अपने दोस्तों को। चलो, इनका ड्रॉबैक इन दोनों साइंटिस्ट का ये रहा कि did not explain the how, how cells are come from, मतलब ये सेल्स आए कहां से हैं। ओके।
नेक्स्ट, हाँ, फिर दूसरे साइंटिस्ट आए, आए एक रुडोल्फ वर्चाउ। इन्होंने डिस्कवर किया कि, अ, इन्होंने देखा कि जो सेल्स हैं हमारे वो एक प्री एग्जिस्टिंग सेल्स हैं, मतलब प्रिमिटिव, जो प्रिमिटिव सेल्स एग्जिस्ट कर रही है, पहले जो cell थी उसी से ये डिवाइड होके cell बने हैं। आपने देखा होगा जो हमारे न्यू ऑर्गेनिज्म होते हैं, आप अमीबा का देखे हो ना, इरेगुलर शेप होता है ऐसे कुछ, हाँ? जब वो थोड़ा सा मैच्योर हो जाता है तो वो डिवाइड हो जाता है, डिवाइड हो जाता है और वो दो, अ, टू डॉटर cell बना लेता है। कैसे? टू डॉटर cell बना लेता है। बीस से ये cell क्या हो जाता है, डिवाइड होके टू डॉटर cell बना लेता है। तो ऐसे जो ये दो cell आए हैं, न्यू cell जो आए हैं, new cell, new daughter cell आए हैं, तो किससे आए? एक प्रिमिटिव cell से आए हैं ना। तो इन्होंने डिस्कवर किया कि, अ, जो है, जो सेल्स हैं वो एक प्रिमिटिव सेल्स से आए हैं, इसीलिए इन्होंने एक नाम दिया ओमनी, ओमनी सेलुला ई सेलुला, मतलब जो, अ, cell है वो एक पहली यानी प्रिमिटिव cell से बने हैं। All new cell arise, uh, arise from come, uh, all new cells are formed from pre-existing cells. Okay. Modern cell theory में, मॉडर्न cell theory में ये, अ, बताया कि भाई all living organisms are made up of cells, सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स किससे मिलके बने हैं? Cell से। और all cells arise from pre existing cells, अ, अ, सभी सेल्स किससे मिलके बने हैं? एक प्रिमिटिव cell से, प्री एग्जिस्टिंग जो पहले से एग्जिस्ट कर रही है सेल्स उससे मिलके बने हैं। ओके, कुछ एक्सेप्शन भी रहे हैं, कुछ एक्सेप्शन भी रहे हैं, कुछ एक्सेप्शन इसलिए रहे हैं, देखो वायरस क्या है, वायरस तुम्हारा असेलुलर है। असेलुलर मतलब ये लिविंग और नॉन लिविंग के बीच की दीवार बोलते हैं, border line of living and non living, uh, बोलते हैं इसको, मतलब लिविंग और नॉन लिविंग के बीच की दीवार बोलते हैं वायरस को। और ये एसेलुलर है। अभी आपने देखा वायरस का एक बहुत, अ, खौफ था, समथिंग, अ, 2 से 3 ईयर सब लोगों के काम धंधे बंद करा दिए। तो ये देखने में तो लगता है कि हाँ असेलुलर है, बहुत छोटा है, cell से भी बहुत गुना छोटा है, बट काम बहुत बड़े करता है, पूरे देश में पूरे विश्व में लॉकडाउन करा दिया इसने। ओके, तो ने, नेक्स्ट बैक्टीरिया देखते हैं। Bacteria no, uh, no well defined nucleus. Bacteria में क्या होता है कि जो न्यूक्लियस होता है ना वो वेल डिफाइंड नहीं होता, या जो जित, या तो ऑर्गेनेल्स हैं, जो cell ऑर्गेनेल्स हैं या तो होंगे नहीं, और जो होंगे तो वो मेम्ब्रा-, membrane less organism, membrane, uh, less organelles होंगे। Okay, sieve tubes, sieve tubes और आरबीसी, देखो सीव ट्यूब्स मिलता है किसमें? प्लांट्स में, और आरबीसी किसमें मिलता है? ह्यूमंस में या एनिमल्स में। ये इन्यूक्लिएट, इन्यूक्लिएटेड होते हैं। इन्यूक्लिएटेड मतलब विदाउट न्यूक्लियस, इनकी cell में न्यूक्लियस होता ही नहीं। आरबीसी में आप देख लो न्यूक्लियस नहीं मिलेगा। और नेक्स्ट <coughs> राइजोपस है एक, राइजोपस फाइकोमेसिटिस बोलते हैं, दिस इज मल्टी न्यूक्लिएटेड, एक ही Cell के अंदर आपको ढेरों न्यूक्लियस मिलेंगे। जैसे ये राइजोपस है, इसमें बहुत सारे आपको न्यूक्लियस मिल जाएंगे, ये ढेर सारे आपको न्यूक्लियस देखने को मिल जाएंगे। ये एक्सेप्शन है, ये क्या है, एक्सेप्शन है। जैसे कि हम देखते हैं कि सभी Cell में एक ही न्यूक्लियस होता है, बट यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक Cell में बहुत सारे न्यूक्लियस देखने को मिल रहे हैं। जैसे सभी Cell में न्यूक्लियस होता है तो सीव ट्यूब्स आरबीसी में हम देख, देख पा रहे हैं कि उसमें न्यूक्लियस ही नहीं है। अच्छा, नेक्स्ट प्लांट्स में हम देख पा रहे हैं, प्लांट्स में, प्लांट्स में हमने Cell वॉल कैसे डिस्कवर किया। Cell वॉल ओनियन Cell लिया, ओनियन पील, आपने जो है ओनियन होता है ना, उसकी जो पतली सी पन्नी होती है ना, उसको कभी माइक्रोस्कोप पे लगा के देखो ना तो आपको हेक्सागोनल स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, कुछ जो है ऐसे हेक्सागोनल स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, उसको आप Cell वॉल बोलेंगे। क्या है वो, Cell वॉल देखने को मिलता है। और एनिमल Cell में, एनिमल Cell में जैसे कि हमने यहाँ पे चीक Cell ले रखा है, ये जो है चीक Cell हमने यहाँ पे ले भी रखा है। चीक Cell में आप देख पा रहे हैं कि Cell मेम्ब्रेन है और जो है न्यूक्लियस भी है, ठीक है, साइटोप्लाज्म भी देखने को मिल रहा, न्यूक्लियस भी है, Cell मेम्ब्रेन भी है, बट इसमें Cell वॉल नहीं आपको देखने को मिल रहा। Cell वॉल कहीं देखने को मिल रहा ना, तो ये एनिमल Cell है या ह्यूमन Cell है। ओके, यही डिफरेंस करता है प्लांट और एनिमल Cell को कि प्लांट Cell में आपको Cell वॉल देखने को मिलेगा और एनिमल Cell में Cell मेम्ब्रेन देखने को मिलेगा। Okay, size and shape of cell भी देख लेते हैं। साइज, अच्छा, सभी जो है सेल्स का अलग-अलग साइज होता है और सभी के काम भी अलग-अलग होते हैं। ऐसा नहीं कि जितनी भी सेल्स प्रेजेंट हैं सभी के अलग-अलग काम है, सभी अलग-अलग तरीके से फंक्शन करती हैं। और हमारी बॉडी में 200 टाइप्स की Cell हैं, लीवर की Cell अलग है, किडनी की सेल्स अलग हैं, हार्ट की Cell अलग है, बॉडी की सेल्स अलग है, मसल्स की Cell अलग है, सभी, और सभी के फंक्शन भी तो अलग हैं। देखो ब्लड, ब्लड में आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है, डब्ल्यूबीसी हमें बाहर के बैक्टीरिया से प्रोटेक्ट करते हैं, आरबीसी हमारे ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करते हैं। तो सभी सेल्स का अलग-अलग काम है और सबके शेप साइज भी अलग-अलग है। तो cell, cell differ greatly and the size, shape and activities, मतलब सभी के साइज अलग हैं और सभी की एक्टिविटी भी अलग आपको देखने को मिलेगी। Okay, next mycoplasma smaller cell, only 0.3 micrometer in length, और इसको हम पीपी, पीपीएलओ भी बोलते हैं, प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। इसकी लेंथ, अच्छा कहीं आपको 0.1 माइक्रोमीटर भी देखने को मिलेगा, तो ये दोनों सही हैं, 0.3 और 0.1 माइक्रोमीटर ये दोनों सही हैं। आपको डायग्राम में 0.1 माइक्रोमीटर मिलेगा और थ्योरी में आपको 0.3 एनसीईआरटी में देखने को मिलेगा। अच्छा, एनसीईआरटी बुक आपको बहुत कॉमन है, ये एनसीईआरटी मैंने तो कवर चढ़ा रखा, ये समझ लो आपके NEET का सबसे मतलब वो है अमृत।
NEET से ही सारे क्वेश्चन आने, NEET, अ, एनसीईआरटी से ही सारे क्वेश्चन आने हैं, एनसीईआरटी के बाहर से एक भी क्वेश्चन नहीं आएँगे। तो एनसीईआरटी के एक एक वर्ड आप चाट जाओ बिल्कुल ऐसे, अ, इसको बढ़िया सिलबट्टे में या मिक्सी मशीन मिक-, मिक्सर में डालो और घोट जाओ इसको, ऐसे एक एक वर्ड आपको रटा होना चाहिए। नेक्स्ट, तो पीपीएलओ सबसे छोटी Cell है। इस अगर क्वेश्चन आता है कि सबसे छोटी Cell कौन सी है, सबसे स्मॉल सेल्स कौन है, तो ये पीपीएलओ है और ये मेम्ब्रेन लेस भी होता है। ये ऑर्गेनिजम्स क्या है, अ, अ, जो है मेम्ब्रेन लेस भी है। पीपीएलओ को बोलते हैं प्लूरो, अ, और, अ, pleuro pneumonia like organisms. Okay, mycoplasma living size and about 0.1 micrometer, इसको 0.1 माइक्रोमीटर भी होता है, 0.3 माइक्रोमीटर। ओके, सबसे स्मॉल होती है, सभी सेल्स में सबसे स्मॉल Cell होती है। आ, चलो साइज देख लेते हैं। बैक्टीरिया Cell 3.5 माइक्रोमीटर, जि-, आ, अच्छा कहीं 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 5 टू 6 माइक्रोमीटर भी होगा, तो आप इस पे कंफ्यूज मत होना। 3 टू 6, अ, समथिंग ऐसे ही मिलेगा आपको, टू, टू टू 3 माइक्रोमीटर भी आ सकता है। तो बैक्टीरिया Cell समथिंग अ, अ, स-, अ, इतना ही साइज देखने को मिलेगा। ओके, अ, अब इसमें लॉन्गेस्ट आइसोलेटेड सिंगल Cell, सबसे लो-, अ, सबसे लार्जेस्ट Cell कौन सी है, सॉरी लार्जेस्ट Cell, सबसे लार्जेस्ट Cell होता है ऑस्ट्रिच ऑफ एग, समथिंग जो है फिफ-, 15 सेंटीमीटर होता है। अब ये ऑस्ट्रिच का कहीं कहीं अंडा दिखा देते हैं, तो ये वो वाला अंडा नहीं, एग Cell की बात की गई है यहाँ, गैमेट, गैमेट की बात की गई है। तो इसका जो है, जो एग Cell है वो सबसे लार्जेस्ट होता है। Okay, next RBC red blood cells zero, uh, seven point zero micrometer something होता है। ये डिस्क लाइक स्ट्रक्चर होता है, कैसा, डिस्क लाइक स्ट्रक्चर होता है इसका। लॉन्गेस्ट Cell, सबसे लॉन्गेस्ट नर्व Cell होती है, सबसे लॉन्गेस्ट, लार्जेस्ट और लॉन्गेस्ट में डिफरेंस देखना। अगर लॉन्गेस्ट पूछ रहा तो सबसे लॉन्गेस्ट Cell कौन सी है, नर्व Cell. अगर लार्जेस्ट ऑफ Cell पूछ रहा तो सबसे largest cell ostrich of egg. Okay, अच्छा लॉन्गेस्ट ऑफ Cell, अ, ज्यादातर प्रेजेंट होती है, सबसे लंबी Cell किसमें प्रेजेंट होती है, किसमें, अ, ब्लू व्हेल में, क्योंकि सबसे भारी ऑर्गेनिज्म वही है, तो उसकी जो, अ, अ, नर्व Cell है सबसे बड़ी होती है। ह्यूमंस का भी पढ़ेंगे। ओके, ह्यूमंस में लॉन्गेस्ट ऑफ Cell ह्यूमंस में नर्व Cell ही होती है। आ, और largest of cell, largest of cell human में देखने को मिलेगा ओवम, क्या मिलेगा, ओवम। ओके, और स्मॉलेस्ट ऑफ Cell स्पर्म देखने को मिलेगा। सबसे छोटा Cell होता है स्पर्म, और सबसे, अ, ये मेल में प्रेजेंट होता है स्पर्म और फीमेल में ओवम प्रेजेंट होता है, और ये ह्यूमन बींग्स में सबसे बड़ी Cell होती है। ओके, फीमेल गैमेट भी बोलते हैं, male gamete sperm. Okay, next.
शेप ऑफ Cell, इसमें आप देख पा रहे हैं कि सभी Cell के, अ, शेप अलग-अलग हैं, ठीक है, सभी एक दूसरे से डिफर कर रहे हैं। कु-, किसी का कॉल्यूमनार है, किसी का जो है, किसी का शेप कॉल्यूमनार है, जैसे कॉलम लाइक स्ट्रक्चर है, कोई क्यूबॉइड्स शेप है, कोई ओवल शेप का है, कोई थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है। सभी सेल्स के आपको अलग-अलग साइज देखने को मिले। अच्छा, इनके सबके काम भी अलग-अलग हैं। आरबीसी का काम अलग है, स्पर्म का काम अलग है, स्पर्म अलग वर्क करता है, न्यूरॉन्स हमारे मैसेज को माइंड तक पहुंचाता है, ठीक है, आरबीसी हमारे ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है हमारी बॉडी में, डब्ल्यूबीसी हमारी इम्यून सिस्टम को इंक्रीज करते हैं, बाहर से जो फॉरेन बैक्टीरिया आते हैं उनको मारते हैं। और तो सभी सेल्स के अलग-अलग काम है। और स्पर्म है वो फर्टिलाइजेशन में हेल्प करता है। ओके, चलो नेक्स्ट, टाइप्स ऑफ Cell. चलो Cell के टाइप्स भी देख लेते हैं। जैसे कि हमने अभी देखा कि, आ, जो है जो Cell हैं, कुछ Cell यूनिसेलुलर होते हैं, कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं, कुछ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं और कुछ मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं। तो unicellular org-, organisms mostly you, uh, prokaryotic cell से मिलके बने होते हैं और यूकैरियोटिक Cell से मिलके बने होते हैं मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म, जो, अ, बहुत सारे Cell से मिलके बने होते हैं वो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं। और जो सिर्फ एक ही Cell में उनका सारा जीवन हो जाता है, क्ल-, अ, मतलब <coughs> पूरी लाइफ साइकिल एक ही Cell में व्यतीत कर लेते हैं, उनको हम जो है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स बोलते हैं या prokaryotic cell बोलते हैं। ओके, चलो prokaryotic cell देख लेते हैं। Prokaryotic cell, those organisms which, हाँ सॉरी लैग कर गया, कोई बात नहीं। Prokaryotic cells are organisms which do not contain nucleus and other cell organelles. मतलब हमने ये देखा है कि जो prokaryotic cell है ना, वो अपने पास या तो prokaryotic cell के पास वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होगा, ठीक है, सिर्फ जेनेटिक मटेरियल होता है। और पहली बात तो जो Cell ऑर्गेनेल्स हैं या तो होंगे ही नहीं, और जो दो चार होंगे तो वो मेम्ब्रेन लेस ऑर्गेनिज्म होंगे। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में आपको न्यूक्लियस देखने को नहीं मिलेगा, well defined nucleus, membrane bound nucleus नहीं देखने को मिलेगा, सिर्फ जेनेटिक मटेरियल होता है। और, अ, जो Cell ऑर्गेनेल्स हैं वो भी आपको देखने को नहीं मिलेंगे, और जो देखने को मिलेंगे वो मेम्ब्रेन लेस ऑर्गेनिज्म देखने को मिलेंगे। ओके, नेक्स्ट देखो, चलो, आ, जो है हम जो है prokaryotic cell की पहले Cell वॉल देख लेते हैं। इसकी Cell मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ते हैं कि कितनी वॉल होती हैं। तो सबसे पहले देखो, जैसे हमने ये Cell देख पा रहे हैं ना, तो सबसे पहले ग्लाइकोकैलिक्स की लेयर होती है। ओके।
ग्लाइकोकैलिक्स की लेयर पाई जाती है। ग्लाइकोकैलिक्स में आपको देखने को मिलेगा कि ये एक कैप्सूल बनाता है, cell को क्या बनाता है, कैप्सूल बनाता है और प्रोटेक्ट भी रखता है। अब ग्लाई-, ग्लाइको, अ, कैलिक्स की लेयर किससे बनी होती है, म्यूकोपॉलीसेकेराइड से। किससे, म्यूकोपॉलीसेकेराइड से। या तो ये रिजिड होगी, या तो ये रिजिड होगी या तो लूज होगी। जो बाहर का हिस्सा होता है वो रिजिड होता है। रिजिड मतलब टफ, टफ, ऐसे कोई दबा के पिचका ना दे, तो मतलब थोड़ा सा टफ होता है जो, आ, <laughs> ये बाहर के उससे, अ, प्रोटेक्ट करता है। ओके, और जो लूज लेयर होती है, जो अंदर वाली लेयर है वो लूज, लूज सीथ की बनी होती है, उसको स्लिम लेयर भी बोलते हैं। और इसके फंक्शन क्या होते हैं कि ये प्रोटेक्ट करती है, ये cell, अ, जो है ग्लाइकोकैलिक्स की लेयर प्रोटेक्ट करती है किससे, अ, बैक्टीरिया को प्रोटेक्ट करती है होस्ट इम्यून सिस्टम से। होस्ट मतलब जैसे हम हमारे अंदर जाएँगे तो हमारे जो इम्यून सिस्टम है, अच्छा बैक्टीरिया आ गए तो हमारी जो एनिमी है, सॉरी जो हमारी आर्मी है वो इनको मारने दौड़ेगी, तो ये ग्लाइकोकैलिक्स की लेयर ब-, अ, मतलब उनको बैक्टीरिया को प्रोटेक्ट करेगी। ओके, एडेसिन का काम करता है। एडेसिन का मतलब एडेसिन का काम करता है, चिपकाने का काम करता है, किसी सरफेस से या किसी बैक्टीरिया से चिपकाने का काम करता है। किससे, किसी बैक्टीरिया से या, अ, जो है किसी सरफेस एरिया से एडेसिन का काम करता है। ओके, प्रिवेंट वाटर लॉस, मतलब वाटर लॉस से या न्यूट्रिएंट से उसको बचाता है कि लॉस ना हो ज्यादा, इसमें ग्लाइकोकैलिक्स की लेयर हेल्प करती है। ओके, नेक्स्ट cell, अ, डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट लेयर है cell वॉल। जैसे बैक्टीरिया में, अ, जैसे ये हमारी जो है ऐसी cell, पहले सबसे पहली लेयर होती है ग्लाइकोकैलिक्स की लेयर, और ये ग्लाइकोकैलिक्स की हो गई, ये cell वॉल हो गई तुम्हारी। ओके, और अंदर वाली cell मेम्ब्रेन हो गई। तो cell वॉल पढ़ेंगे। Cell वॉल पेप्टी, अ, जो है पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है। पेप्टिडोग्लाइकन, जैसे पेप्टिडोग्लाइकन को हम, अ, इस पे पहली बात तो cell wall non cellulo-, non cellulosic होती है। नॉन सेल्यूलोसिक मतलब जो आपको प्लांट में जो cell वॉल देखने को मिलेगी वो सेल्यूलोसिक cell वॉल होती है, बट इस पे आपको देखने को मिलेगा non cellulosic cell wall. Okay, अच्छा <coughs> इसमें जो है पेप्टाइड, अमी पेप्टाइड मतलब, अ, पेप्टिडोग्लाइकन, पेप्टाइड और ग्लाइकन। अब पेप्टाइड हो गया प्रोटीन, प्रोटीन मतलब छोटे-छोटे अमीनो एसिड से मिलके बने होते हैं, ग्रुप ऑफ अमीनो एसिड। और शुगर किससे बने होते हैं, सु-, ग्लाई-, ग्लाइकन मतलब शुगर, और शुगर में दो शुगर आते हैं, एक नाग और दूसरा नाम। नाग मतलब एन एसिटाइल ग्लूका, ग्लूकोसामीन और नाम एन एसिटाइल म्यूरिन, म्यूरिन या म्यूरामिक एसिड बोलते हैं। ओके, और जो ये ग्रुप ऑफ अमीनो एसिड है, जैसे एल एलेनिन है, डी एलेनिन है, डी, डी ग्लूटामिक एसिड है, एल लाइसिन है।
कभी-कभी ग्राम नेगेटिव जो बैक्टीरिया होते हैं उनमें जो है लिपिड का कंटेंट कम होता है, तो एल लाइसिन की जगह तुम्हें डापा देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? ये डापा, डायमिनो पामिटिक एसिड, ठीक है, क्या diamine palmitic acid is not gram negative bacteria, मतलब ये प्रेजेंट होता है किसमें? ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। किसके जगह पे? एल लाइसिन की जगह। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में लिपिड कंटेंट में एल लाइसिन मिलेगा, बट ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में एल लाइसिन की जगह तुम्हें डापा मिलेगा। डापा मतलब, अ, diamine palmitic acid. Okay, function क्या है? फंक्शन स्ट्रक्चरली सपोर्ट करना। कैसे स्ट्रक्चरली सपोर्ट करना? Protect the from bursting and collapsing, जैसे Cell बस्ट ना हो, बस्ट मतलब टूटे ना, ब्रेकडाउन ना हो, कोलैप्स ना हो जाए। कैसे कोलैप्स ना हो जाए, उससे बस्टिंग और कोलैप्सिंग से Cell वॉल बचाता है। ओके, नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं cell membrane. Okay, hmm, cell membrane. अच्छा देखो, जो हमारी Cell मेम्ब्रेन होती है वो अंदर की तरफ, जैसे ये हमारी Cell वॉल हो गई, ओके, जो Cell मेम्ब्रेन होगी वो अंदर की त-, तरफ ऐसे इनफोल्डिंग्स होंगी। कैसे? Cell की इनफोल्डिंग्स होंगी, उनको हम क्या बोलते हैं? मीजोसोम्स। जो Cell की इनफोल्डिंग्स होती हैं ये, इनको क्या बोलते हैं हम? अ, जो है मीजोसोम्स। ये देखो, कुछ तो सर्कुलर देखने को मिलेंगे, उनको हम वेसाइकल दे-, अ, वेसाइकल, अ, बोलेंगे। अगर ये इनफोल्डिंग्स अगर सर्कुलर शेप की हैं तो उन्हें वेसाइकल बोलेंगे। अगर ये ट्यूब्यूल्स कुछ इस शेप की, अ, ट्यूब्यूल्स टाइप की देखने को मिल रहे हैं तो उनको हम ट्यूब्यूल्स बोलेंगे, और कुछ इस शेप्स की देखने को मिलेंगे तो उनको हम लैमिला बोलेंगे। और दूसरा क्रोमैटोफोर, क्रोमैटो मतलब क्रोमा मीन्स आपको कलर, ओके, इन्होंने, अ, जो है ये फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं। किसे? फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं। अच्छा, इनका फंक्शन क्या होता है? फोटोसिंथेसिस करना। क्या करना? फोटोसिंथेसिस करना। Okay, only present in photosynthetic bacteria. जो बैक्टीरिया हमारे फोटोसिंथेटिक हैं उनमें ये क्रोमैटोफोर देखने को मिलेगा। Only present in chromatophore photosynthetic bacteria. और ये सिर्फ किसमें प्रेजेंट होंगे? ओनली फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया। जैसे बी-, बीजीए है, blue green algae, BGA, BGA है ब्लू ग्रीन एल्गी, कुछ पर, अ, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया है, इनमें आपको Cell मेम्ब्रेन ऐसी देखने को मिलेगी। ओके, इनका अच्छा, इनके फंक्शंस क्या है कि, अ, Cell को, अ, जो है, अ, क्या नाम है वो करना, <coughs> फोटोसिंथेसिस करना। ओके, चलो नेक्स्ट डिस्कस करते हैं फंक्शन। फंक्शन मतलब रे-, अ, जो मेसोसोम्स के फंक्शन है वो रेस्पिरेशन का काम करते हैं, Cell वॉल का फॉर्मेशन करते हैं। किसका? मेसोसोम, मेसोसोम्स का काम है रेस्पिरेशन कराना, अ, जो है भाई वो भी तो, अ, उनमें भी तो रेस्पिरेशन होगा, उन्हें भी तो, अ, गैसेस की जरूरत पड़ेगी, पड़ेगी। ओके, Cell वॉल का फॉर्मेशन करना, मेसोसोम Cell वॉल को बनाता है, डीएनए, डीएनए को रेप्लिकेट कराते हैं। बाइनरी फिजन होता है ना, बाइनरी फिजन मतलब जैसे आपने देखा ये कोई अमीबा सेल्स है हमारी, ओके, अब ये अगर दो Cell में डिवाइड हो जा रहा, ऐसे दो Cell में डिवाइड हो जा रहा, तो उसको हम क्या बोलेंगे, बाइनरी फिजन। तो बाइन-, जो बैक्टीरिया सेल्स हैं मोस्टली जो है वो डिवाइड हो, होके ऐसे बनते हैं। ओके, अ-, अच्छा एक चीज है, अगर, अ, अगर कोई पूछे कि Cell अमर है, मतलब कोई ऑर्गेनिज्म अमर है इस दुनिया में नहीं अमर, तो हम ये कह सकते हैं कि बैक्टीरिया सेल्स हमारे अमर होके आए हैं, क्योंकि ये मरते नहीं है, मरने से पहले ये नई Cell बना लेते हैं। अब इन, अगर इन्हें जबरदस्ती मारेंगे तो मरेंगे ही, पर ये, अ, क्या बना लेते हैं, दो नई Cell. जब भी ये बुढ़े होने लगते हैं, मतलब मैच्योर होने, होने लगते हैं, तो ये दो Cell में डिवाइड हो जाते हैं और वो डॉटर Cell बन जाती है। क्या ऐसे ही इनका, अ, डिवीजन चलता रहता है, तो ये बुढ़े नहीं होते, अ, जैसे जैसे मैच्योर हो गए वो दो Cell में डिवाइड होके, अ, एक नई Cell बना लेते हैं। ओके, राइबोसोम्स, अब हम ये देखते हैं कि इसमें राइबोसोम जो, अ, पाया जाता है वो किस टाइप का पाया जाता है। जो है राइबोसोम, पहली बात तो ये प्रोटीन फैक्ट्री होती है। क्या बनाते हैं राइबोसोम, प्रोटीन का निर्माण करता है या सिंथेसाइज ऑफ प्रोटीन। इसमें जो आपको, अ, रा-, राइबोसोम देखने को मिलेगा, अ, फ-, अ, जो है फिफ्टी एस एंड थर्टी एस का देखने को मिलेगा। अच्छा, हम यहाँ पे मैथ नहीं पढ़ रहे हैं, अच्छा फिफ्टी प्लस थर्टी तो एट्टी एस होता है, बट सर तो कह रहे हैं सेवेंटी एस टाइप्स का रो-, राइबोसोम पाया जाता है, बट ये हम बायोलॉजी पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे <laughs> एस जो है, यहाँ पे जो राइबोसोम्स होता है वो, अ, किस टाइप का देखने को मिलेगा, जो है आपको फिफ्टी प्लस थर्टी एस का राइबोसोम देखने को मिलेगा। ओके, और राइबोसोम का काम क्या है, ये राइबोसोम करता है प्रोटीन को बनाता है, प्रोटीन फैक्ट्री है एक तरीके से। क्या है, प्रोटीन की फैक्ट्री। हम्म। राइबोसोम क्या करता है, प्रोटीन को, अ, बनाता है, और सेल्स को भी, अ, यू, अ, prokaryotic cell को भी तो प्रोटीन की जरूरत है। ओके, और ये जो ऑर्गेनिजम्स है मेम्ब्रेन लेस ऑर्गेनिज्म होता है। कैसे, ये, अ, ऑर्गेनेल्स है, सॉरी, ये जो, अ, ऑर्गेनेल्स है ये this is membrane less organelles. Okay, this is membrane less organelles होते हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम डीएनए। अच्छा, इसमें आपको वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं देखने को मिलेगा, नॉट सीन <laughs> जो है, अ, मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस, हमें सिर्फ डीएनए देखने को मिलेगा, और वो भी सर्कुलर, सर्कुलर डीएनए, कुछ इस, इस शेप का जो है आपको सर्कुलर डीएनए मिलेगा। यहाँ पे हैज नो पॉलीमाइंस, हैज sorry has polymers, polymers two groups of amino, uh, acid को बोलते हैं। और हिस्टोन प्रोटीन एब्सेंट है, यहाँ पे क्या है, हिस्टोन प्रोटीन एब्सेंट है, यहाँ सिर्फ न्यूक्लियोइड देखने को मिलेगा। न्यूक्लियोइड मतलब सिर्फ जेनेटिक मटेरियल आपको ऐसे देखने को मिलेगा, सिर्फ जो है जेनेटिक मटेरियल कुछ ऐसे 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 देखने को मिलेगा। अ-, अब अगर हम, अ, प्रो-, यूकैरियोटिक Cell की बात करते हैं तो यूकैरियोटिक Cell में एक आपको बढ़िया स्टेट उस पे जो है, अ, डीएनए देखने को मिलेगा, सीक्वेंस में ऐसे कुछ से, शेप का देखने को मिलता है। ओके, देखो कुछ जो है आपको इस शेप का जो है वेल डिफाइंड डीएनए देखने को मिलता है, बट यहाँ पे ऐसे वेल डिफाइंड डीएनए नहीं देखने को मिलेगा आपको, यहाँ पे सिर्फ सर्कुलर डीएनए आपको देखने को मिलेगा। ओके, और इस डीएनए में नो हिस्टोन प्रोटीन, अ, अ, मतलब हिस्टोन प्रोटीन इज एब्सेंट, आपको यूकैरियोटिक Cell में हिस्टोन प्रोटीन देखने को मिलेगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, हाँ फ्लैजिला। चलो prokaryotic cell में फ्लैजिला का बहुत इंपॉर्टेंस होता है। ये थ्री पार्ट्स होते हैं, आ, एक तो बेसल बॉडी होते हैं, दूसरा हुक होता है और तीसरा फिलामेंट होता है। जैसे कि हमारी कोई जो है मेम्ब्रेन है, क्या है ये हमारी मेम्ब्रेन है, सपोज that ये हमारी सेल मेम्ब्रेन है। अब सेल मेम्ब्रेन में जो क्या नाम है, इसके बीच में फ्लैजिला फंसा होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, बेसल बॉडी। क्या बोलते हैं, बेसल बॉडी। अब इसके बाहर जो ऐसे जो है स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, दिस इज हुक। क्या है, हुक। और इसके आगे जो है ऐसे पतला सा ऑर्गेनिज्म, अ, सॉरी पतला सा स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, उसको हम क्या बोलते हैं, फिलामेंट। क्या बोलेंगे, फिलामेंट। फिलामेंट ये फ्लैजिला करता क्या है, हमारे जो है prokaryotic cell को मूवमेंट करने में हेल्प करता है। मूवमेंट इस ये, ये मूवमेंट शो करते हैं। और flagella protein in the tubulin, अ, इसमें जो है जो फ्लैजिला होते हैं वो ट्यूबुलिन प्रोटीन इसमें एब्सेंट होते हैं। और नाइन प्लस टू अरेंजमेंट भी एब्सेंट होता है। अच्छा, नाइन प्लस टू अरेंजमेंट आप जब यूकैरियोटिक Cell और यूकैरियोटिक Cell के ऑर्गेनेल्स पढ़ेंगे तो आगे हम देखेंगे कि नाइन प्लस टू अरेंजमेंट क्या है। तो यहाँ पे नाइन प्लस टू अरेंजमेंट एब्सेंट होता है। हेल्प इन लोकोमोशन, मतलब ये फ्लैजिला करता क्या है, लोकोमोशन में हेल्प करता है। ठीक है, ये क्या करता है, अ, लोकोमोशन में हेल्प करता है। फ्लैजिला का काम क्या है, prokaryotic cell को लोकोमोशन में हेल्प कराता है। ओके, सारी नोट्स कंप्लीट करते जाइए साथ के साथ, इससे आपको बाद में बहुत, अ, ये नोट्स बहुत बेनिफिशियल होंगी। कभी भी आप, अ, जब आपको कोई टॉपिक में डाउट लग रहा तो आप रिपीट, अ, जो है उसको रिपीट कर लीजिए। और इससे कहीं भी, इस नोट्स से कहीं बाहर से कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाला NEET में, तो आप ध्यान रखिए। और नोट्स बहुत जरूरी है बनाना। ओके, पिलाई देखते हैं, पिलाई क्या करता है, help in conjugation, help in conjugation और बैक्टीरिया रिप्रोडक्शन, बैक्टीरिया के रिप्रोडक्शन में हेल्प कर, हेल्प करते हैं। जैसे हम ये यहाँ पे देख पा रहे हैं ना, ये हमारी एक बैक्टीरिया सेल्स है। क्या है ये, एक बैक्टीरिया सेल्स है और इस पे हम देख, देख पा रहे हैं कि, अ, पहले तो जो सबसे बड़ा है स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है वो फ्लैजिला है। जो सबसे बड़ा स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है वो फ्लैजिला है और उससे जो छोटा हल्का सा दिख रहा है आपको ये पिलाई है। और नेक्स्ट जो है ये फिम्ब्रिए, बहुत ही छोटे छोटे, जो माइक्रोस्कोपिक बहुत अंदर जाओगे ना तो ये फिम्ब्रिए देखने को मिलेंगे। ओके, अच्छा, फिम्ब्रिए और पिलाई का नो रोल इन मूवमेंट या no, no role in, uh, locomotion, ये इनका फिम्ब्रिए और क्या नाम है पिलाई का कोई भी रोल जो है लोकोमोशन में या मूवमेंट शो करने में कोई भी, कोई भी रोल इनका नहीं होता। ओके, ये सिर्फ अटैचमेंट में काम आते हैं, जैसे कोई, अ, सरफेस में अटैच होना या किसी होस्ट टिश्यू से या हमारी बॉडी से या किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म से अटैच, अ, करने में हेल्प करते हैं। ओके, अटैचमेंट फिम्ब्रिए क्या करते हैं, अटैचमेंट में कर, अ, हेल्प कराते हैं और जो है पिलाई भी आपको ऐसी वो करते हैं। चलो इंक्लूजन बॉडी देख लेते हैं। इंक्लूजन बॉडी साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन होता है, ये मेम्ब्रेन लेस होते हैं। कैसे मेम्ब्रेन लेस होते हैं और स्टोर रिजर्व फूड, कैसे जो फूड होता है ना उसको रिजर्व करते हैं। जैसे भाई इन्हें भी तो जरूरत होती है, जैसे हम लोग खाना खाते तो हमारे उसमें ग्लूकोज के, अ, ग्लाइकोजन के फॉर्म में फूड स्टोर हो जाता है, तो यहाँ पे जो स्टोर करता है फूड कौन स्टोर करता है, अ, जो है इंक्लूजन बॉडी, और दिस इज मेम्ब्रेन लेस होते हैं। कैसे मेम्ब्रेन लेस ऑर्गेनेल्स होते हैं। Phosphate granules, glycogen granules and, uh, cyanophycean granules. जो फूड होता है ना वो किस फॉर्म में होता है, जैसे हमारी बॉडी में ग्लाइकोजन के फॉर्म में फूड हो, स्टोर होता है, प्लांट्स में स्टार्च के फॉर्म में, अ, फूड स्टार्च, अ, जो है स्टोर होता है। तो prokaryotic cell में आपको देखने को मिलेगा फॉस्फेट ग्रेन्यूल्स, ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स और, अ, साइनोफाइसियन ग्रेन्यूल्स के फॉर्म में वो होगा, और इन्हें स्टोर कौन करेगा, inclusion body. Okay, gas gas vacuole, next gas vacuole भी पाया जाता है Cell में। और this is pseudo vacuole. Pseudo vacuole मतलब बहुत झूठा वैक्यूल, कभी होगा कभी नहीं होगा, कभी देखने को मिलेगा आपको और कभी कभी नहीं देखने को मिलेगा। आप प्लांट Cell में देखो तो प्लांट Cell में सेंटर ऑफ सब, सबसे बड़ा आपको जो है देखने को मिलेगा ना सिर्फ वैक्यूल ही जो है, <laughs> ऐसे आपको प्लांट Cell में वैक्यूल्स देखने को मिलेगा, बहुत बड़ा वैक्यूल्स होता है। और एनिमल Cell में देखने को मिलेगा बट बहुत छोटा देखने को मिलता है, बहुत ही छोटा साइड में कहीं पड़ा रहता है। तो प्रोवाइड द बायोन्सी, क्या प्रोवाइड करता है, बायोन्सी को प्रोवाइड करता है, Cell कोलैप्स ना हो, Cell जो है पिचके ना, तो किसको जो है बायोन्सी क्या नाम है वो करता है, जैसे गेंद नहीं होती, गेंद उछलती रहती है, तो वैसे बैक्टीरिया भी ऐसे मूव कर, कर सके अच्छे तरीके से, तो ये गैस वैक्यूल क्या करता है, बायोन्सी प्रोवाइड करता है। और दूसरा फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया में होता है, जैसे बीजीए ब्लू ग्रीन एल्गी में, पल जो है पर, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया में प्रेजेंट होता है। Okay, no surrounded by true membrane, ये ट्रू मेम्ब्रेन से सराउंडेड नहीं होता, मतलब इसमें कोई मेम्ब्रेन नहीं होता, इसीलिए हम स्यूडो वैक्यूल भी बोलते हैं। स्यूडो मींस झूठा वैक्यूल। ओके, नेक्स्ट, चलो <coughs> अच्छा, हम अगर बैक्टीरिया को पहचानेंगे तो कैसे पहचानेंगे? अगर हम बैक्टीरिया को पहचानेंगे तो कैसे पहचानेंगे? सपोज that हमें बैक्टीरिया को बहुत डीप में अगर हमें देखना है तो बैक्टीरिया पहली बात तो कलरलेस होते हैं। कैसे? कलरलेस होते हैं। और अगर हमारी बॉडी में कहीं प्रेजेंट है बैक्टीरिया तो उनको हम देखने के लिए आ, क्या करेंगे, पहले कोई सैंपल लेंगे। सपोज that हमारे चेस्ट में इंफेक्शन है या हमारे कहीं बॉडी पार्ट में इंफेक्शन है या किसी भी चीज को हम जो है देखना चाह रहे हैं तो हम एक स्टेनिंग फॉलो करते हैं, लैब में स्टेनिंग फॉलो करते हैं। और स्टेनिंग का मतलब स्टेन मीन्स कलर होता है और इसको हम डाई भी बोलते हैं। डाई मीन्स जैसे कुछ लोग कलर करते हैं ना बालों में, क्या करते हैं, कलर करते हैं ना बालों में, बोलते हैं अच्छा डाई किए हो क्या आप, जिसके बाल व्हाइट हो जाते हैं तो क्या करते हैं, बालों को कलर करते हैं ना, तो वैसे ही हम यहाँ पे बैक्टीरिया को कलर कर देंगे और उन्हें अच्छे से डिफाइन करेंगे कि कौन बैक्टीरिया किस टाइप का है और उसका स्ट्रक्चर कैसा है और उसका शेप कैसा है। ओके, तो इन्होंने क्रिश्चियन ग्राम ने जो है इसको डिस्कस किया था, जो साइंटिस्ट थे क्रिश्चियन ग्राम है ये जो है यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, क्रिश्चियन ग्राम साइंटिस्ट है ये, ग्रीन नहीं है, क्रिश्चियन ग्राम है। और इन्होंने जो है 1884 में डिस्कवर किया था, इसको 1884 में डिस्कवरी करी थी। तो इन्होंने कोई जैसे Cell की एक स्मेयर बनाई और उस उसको उन्होंने जो है स्टेन करा। स्टेन मतलब जैसे ये हमारी देखो माइक्रोस्कोपिक व्यू है, इसमें कलरलेस बैक्टीरिया है ना। अब इन्होंने सबसे पहले क्रिस्टल वायलेट अप्लाई किया, क्या किया, सबसे पहले क्रिस्टल वायलेट को अप्लाई किया। क्रिस्टल वायलेट 30 सेकंड के लिए डालते हैं तो इससे देखते हैं कि सारे बैक्टीरिया आपको पर्पल कलर के दिखने लगते हैं। कैसे? सारे जो बैक्टीरिया के Cell वॉल हैं कि कौन सा कलर ले लेते हैं, जो है पर, पर्पल कलर के। जैसे आप हम पेंट बाहर से करते हैं ना तो दीवारें सारी हमारी कलरफुल हो जाती है ना, तो इनकी जो दीवारें हैं ना वो कैसी हो जाएंगी आपको आपको देखने को मिलेंगी पर्पल कलर की, क्योंकि क्रिस्टल वायलेट का कलर होता है पर्पल कलर। नेक्स्ट हम ग्राम्स आयोडीन डालते हैं, ये एक तरीके का फिक्सेटिव होता है। फिक्सेटिव मतलब स्लाइड को फिक्स करने का काम करता है। तो ग्राम्स आयोडीन मॉडरेंट होता है, ये क्या करता है, अपने साथ क्रिस्टल वायलेट का कॉम्पोजिशन बना के क्रिस्टल सॉरी ग्राम्स आयोडीन और क्रिस्टल वायलेट दोनों कंपोजिशन बना के इनके जो साइटोप्लाज्म है उनको भी कलरफुल कर देते हैं। जो बैक्टीरिया के जो है वो हैं, जो बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया के साइटोप्लाज्म है इनको भी अंदर से कलरफुल कर देते हैं। नेक्स्ट आ जाता है डीकलराइजे-, डीकलराइजेशन। डीकलराइजेशन में हम एथ-, एथाइल एल्कोहल 95% यूज करते हैं। इसमें क्या करते हैं कि ये एल्कोहल बैक्टीरिया जब उसमें स्मेयर में अप्लाई करते हैं ना, तो इसमें दो टाइप्स के बैक्टीरिया होते हैं, gram positive bacteria, gram negative bacteria. जैसे कि हमने देखा ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में लिपिड कंटेंट ज्यादा होता है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में लिपिड कंटेंट कम होता है। तो जब हम <coughs> सॉरी <coughs> जब हम, अ, एथाइल एल्कोहल डालते हैं तो उनके जो लिपिड कंटेंट होते हैं वो डिसॉल्व हो जाते हैं। सॉरी, जो है जो ग्राम पॉजिटिव के बैक्टी-, अ, पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं उसमें पेप्टी-, अ, पेप्टिडोग्लाइकन ज्यादा होता है, पेप्टिडोग्लाइकन का, के बने होते हैं और इसमें लिपिड कंटेंट होता है। तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में क्या होता है, वो लिपिड कंटेंट डिसॉल्व हो जाता है। क्या हो जाता है, डिसॉल्व हो जाता है, किसमें, एल्कोहल में। और बैक्टीरिया सेल्स में, अ, सेल वॉल में छोटे-छोटे पोर्स हो जाते हैं, और जब छोटे-छोटे पोर्स हो जाएँगे तो उसका जो कलर है ना वो रीस्टेन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रीस्टेन मतलब वॉश आउट हो जाएगा, बाहर जो कलर है अंदर का वो बाहर निकल जाएगा। और इससे जो है बैक्टीरिया कैसे आपको दिखेगा, कलर लेस बैक्टीरिया देखने को मिलेगा। और जब हम नेक्स्ट जो है सेफ्रेनिन अप्लाई करते हैं 45 सेकंड के लिए, जब सेफ्रेनिन अप्लाई करेंगे ना तो इसमें सेफ्रेनिन क्या करेगा, पिंक कलर छोड़ देगा, किसमें, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में, क्योंकि बाकी के bacteria gram positive, अ, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया तो पहले से कलरफुल है, तो ग्राम ने-, नेगेटिव बैक्टीरिया कलरलेस है, तो वो क्या करेंगे, कलर को स्टेन कर लेंगे, मतलब कलर को, अ, जो है पकड़ लेंगे। तो इससे आपको ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि वॉलेट कलर के दिख रहे हैं और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया आपको पिंक कलर के या रेडिश कलर के देखने को मिलेंगे। ये है ग्राम स्टेनिंग। अगर ग्राम स्टेनिंग को बहुत डीप में पढ़ना है तो हमारा एक वीडियो है, आ, स्टेनिंग का, आप जाके होम पे सर्च कर सकते हैं, स्टेनिंग आ, आपको देखने को मिल जाएगा। उसमें हमने ग्राम स्टेनिंग और जितनी भी टाइप्स की स्टेनिंग है, अगर कोई MEDICAL स्टूडेंट है तो उसके लिए बहुत बेनिफिशियल है। ओके, चलो नेक्स्ट, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में हम थोड़ा सा डिफरेंस क्रिएट कर, डिफरेंस देखते हैं। ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में हम डिफरेंस देखते हैं। जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है उनकी जो सेल वॉल होती है वो थिक होती है। ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में कैसी सेल वॉल होती है, थिन होती है, इसीलिए जल्दी, अ, एल्कोहल डालने से डी रीस्टेन हो जाता है, उसका कलर जल्दी छूट जाता है। इनका जो लिपिड कंटेंट होता है ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में लेस होता है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में लिपिड कंटेंट ज्यादा होता है। Muramic acid gram positive bacteria में बहुत ज्यादा होता है और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में म्यूरामिक एसिड कम होता है।
अच्छा, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में आपको बैसिलस देखने को मिलेंगे और लैक्टोबैसिलस देखने को मिलेंगे, स्टेफिलोकोकस देखने को मिलेंगे, स्ट्रेप्टोकोकस देखने को मिलेंगे। और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में आपको राइजोपस, ई कोलाई और, और बहुत सारे टाइप्स के ये बैक्टीरिया एटसेट्रा देखने को मिलेंगे। ये है difference between gram positive and gram negative bacteria. Okay, चलो नेक्स्ट, ये प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक में बेसिक डिफरेंस है। हमने जैसे सारा प्रोकैरियोटिक, अ, सेल्स के बारे में पढ़ लिया और prokaryoticcell के cell, uh, cell wall, cell membrane और उनके जो ऑर्गेनेल्स हैं, मेम्ब्रेन लेस ऑर्गेनेल्स हैं, उनको हम डिस्कस कर लिया, बट हम फिर भी एक बेसिक बेसिक जो है देख लेते हैं। प्रोकैरियोटिक में आपको सर्कुलर डीएनए देखने को मिलेगा। कैसा? प्रोकैरियोटिक में आपको सर्कुलर डीएनए देखने को मिलेगा। प्रो सॉरी, प्रोकैरियोटिक में आपको सर्कुलर डीएनए देखने को मिलेगा और यू, यूकैरियोटिक में आपको, अ, जो है डीएनए आपको लीनियर डीएनए देखने को मिलेगा। लीनियर डीएनए कैसे? जैसे इस शेप का हमने बताए थे ना कि ऐसे कुछ जो है आपको डीएनए देखने को मिलेगा, बट जो है जो prokaryoticcell में देखने को मिलेगा वो सर, सर्कुलर डीएनए देखने को मिलेगा। इसमें नो ऑर्गेनेल्स हैं और ऑर्गेनेल्स सभी एब्सेंट हैं। जो prokaryoticcell है उसमें और cell ऑर्गेनेल्स एब्सेंट हैं, बट इसमें जो है, जो से, cell ऑर्गेनेल्स देखने को मिलेंगे gram positive sorry you pro eukaryotic cell में वो वेल डेवलप जो है वेल डेवलप cell ऑर्गेनेल्स देखने को मिलेंगे और मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स देखने को मिलेंगे। इसमें सिंगल क्रोमोसोम्स होंगे और इसमें मल्टी क्रोमोसोम्स होते हैं। जैसे हमारी बॉडी में कितने क्रोमोसोम्स देखने को मिलते हैं ना, हमारी सेल्स में 46 क्रोमोसोम्स देखने को मिलते हैं, 23 पेयर। ओके, ऐसे तो, अ, जो यूकैरियोटिक cell है उसमें, अ, मल्टी अ, क्रोमोसोम्स देखने को मिलेंगे। Okay, lacks of cytoskeleton. Cytoskeleton क्या होता है? जैसे हमारी बॉडी को एक स्ट्रक्चर देता है कौन? स्केलेटल सिस्टम। हम, हमारी बोन्स हैं, हमारी जो रिब्स वगैरह है, जितनी भी हमारी बोन्स है, हमारे cell को क्या ए-, एक स्ट्रक्चर, अ, प्रोवाइड करते हैं ना। हम खड़े हैं, अगर ये बोन्स ना होती ना तो हम एक कैसे होते, जैसे बोरी में कोई चीज, कट्टे में कोई चीज रख दिया ना, वैसी हम भी जो है एक वैसी उसी शेप के होते हैं, बस किधर को ऐसे फैल जाया करते। तो बोन्स क्या करते हैं, हमें जो है मतलब या जो स्केलेटल सिस्टम है हमें एक प्रॉपर बॉडी स्ट्रक्चर देता है। बट जो, अ, prokaryoticcell है उसमें साइटोस्केलेटन मतलब cell के जो स्केलेटल सिस्टम है, cell में जो cell के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, ऐसे cell में एक स्ट्रक्चर प्रॉपर देखने को मिलेगा, बट ये prokaryoticcell में एब्सेंट होते हैं और यूकैरियोटिक cell में प्रेजेंट होते हैं, जिससे cell को एक प्रॉपर स्ट्रक्चर मिलता है। ओके, Chemically complex cell wall में भी कंटेन पेप्टिडोग्लाइकन। अब इस पे क्या है कि जो prokaryotic cell, cell wall है वो अपने सा-, cell वॉल में क्या होता है, पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है। बट जो यूकैरियोट, यूकैरियोट cell है वो कई सेलुलोसिक के बने होते हैं, काइटिन, फंजाई के cell वॉल काइटिन के बने होते हैं, मतलब सभी के cell वॉल अलग-अलग, अ, चीजों के अलग-अलग, अ, केमिकल कॉम्प्लेक्स के बने होते हैं। ओके, प्रो, अ, prokaryotic cell में may have pili and fimbriae. Prokaryotic cell में आपको देखने को क्या मिलेगा, may have pili and fimbriae. But eukaryotic cell में, अ, <coughs> मे हैव सीलिया। क्या देखने को मिलेगा, जैसे कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं जो छोटे ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें आपको सीलिया देखने को मिलेगा। ओके, सीलिया और, अ, पिलाई और फिम्ब्रिया को एक मत समझ-, समझना, सीलिया एक अलग चीज है। ओके, तो, अ, नेक्स्ट देखते हैं, may have plastid DNA outside in chromosomes. आपको जो है, अ, जो है प्लास्टिड्स देखने को मिलेगा। चलो, अ, एक सेकेंड, सॉरी, हाँ, तो और जो उसमें डीएनए आपको plasmid, uh, plasmid DNA non common it, मतलब, अ, नॉन कॉमन, नॉट कॉमन, मतलब उसमें जो है डीएनए वो नहीं मिलेगा। और स्मॉल राइबोसोम, जो prokaryotic cell में राइबोसोम्स देखने को मिलेगा वो स्मॉल राइबोसोम्स देखने को मिलेगा, मतलब सेवेंटी एस टाइप्स का राइबोसोम देखने को मिलेगा। और इसमें जो है आपको कई राइबोसोम्स भी देख, अ, मिल सकते हैं। जो यूकैरियोटिक cell है ना, सॉरी, जो यूकैरियोटिक cell है उसमें आपको कई राइबोसोम्स भी, एक तो, अ, cell के अंदर भी राइबोसोम देखने को मिलेगा और दूसरा माइटोकॉन्ड्रिया में भी राइबोसोम देखने को मिलेगा। जो माइटोकॉन्ड्रिया में वो सेवेंटी एस टाइप्स का मिलेगा और जो, अ, अ, cell में देखने को मिलेगा वो एट्टी एस टाइप्स का रा-, राइबोसोम देखने को मिलेगा। राइबोसोम का काम क्या है, वो प्रोटीन को बनाता है, यानी प्रोटीन एक प्रोटीन फैक्ट्री है। ओके, जो बैक्टीरिया है वो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, जो बैक्टीरिया है वो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। और जो स-, अ, अ, मतलब यूकैरियोटिक cell से बने होते हैं जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स, उनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी शो, शो करता है और मियोसिस एंड माइटोसिस शो करता है। क्या? मियोसिस एंड माइटोसिस शो करता है। मियोसिस एंड माइटोसिस आगे हम, अ, डिस्कस करेंगे जब यूकैरियोटिक cell डिस्कस करेंगे। तो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बैक्टीरिया को किसी गर्लफ्रेंड की जरूरत नहीं, किसी के पीछे भागना नहीं है, बट prokaryotic cell में जरूरत होती है दो ऑर्गेनिजम्स की सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने के लिए। ओके, चलो नेक्स्ट वीडियो पार्ट टू, अ, में हम यूकैरियोटिक cell एंड उसके ऑर्गेनेल्स डिस्कस करेंगे, देखते हैं। बट आप चैनल को सब्सक्राइब करो, आपको, अ, इसके नोट्स कहाँ मिल जाएँगे, आप, अ, डिस-, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अ, आपको जो है टेलीग्राम चैनल और वीडियो को दे, अ, आप, आपको अच्छा लगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, लाइक करें एंड शेयर भी करें। ओके, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।